हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GS capsule में। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो रेगुलर एग्जाम अपडेट्स और current affairs के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज का current affairs मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया, तो प्लीज़ उसको जाकर देख लीजिए, आपको काफ़ी उसमें यूजफुल इन्फॉर्मेशन मिलेगी और आपकी तैयारी को बेहतर करेगी। इस वीडियो में बात करेंगे जो तेरह मई को हमारा केस लगा हुआ था Vindhyachal वाला प्रश्न डबल बेंच में, उसका OFFICIAL STATUS आ गया है। तो उसमें मैंने आपको बताया था वन वीक का टाइम हमें पिछली बार मिला था, तो वन वीक का टाइम ही हमें इस बार मिला है और सत्ताईस तारीख को उसकी आपकी नेक्स्ट सुनवाई की डेट कोर्ट के द्वारा लगा दी गई है। तो नीचे पूरा देख लेते हैं। S P L A चार सौ सतहत्तर दो हज़ार चौबीस आठ मई को रजिस्टर हुआ है केस। तेरह मई को इसकी पहली हियरिंग डेट थी, लास्ट जो हमारी हियरिंग डेट थी वो बीस मई को हुई है। बीस मई को आपको पता होगा पास ओवर हमें मिल गया था या ले लिया गया था। नीचे भी मैं आपको दिखा दूंगा। नेक्स्ट हियरिंग डेट की अगर बात करें सत्ताईस मई दो हज़ार चौबीस, case is listed in court number forty, serial number thirty six आपका फ्रेश लिस्ट में। तो देखिए तेरह मई को आपका छत्तीस पर लगा था, फिर बीस मई को ये सीरियल नंबर सैंतीस पर लगा और इस बार फिर से इसको सीरियल नंबर छत्तीस पर ही लगा दिया गया है। पिछली बार सीरियल नंबर छत्तीस तक सुनवाई हुई थी, फिर सैंतीस नंबर आने से पहले ही आपका लंच हो गया था और लंच के बाद तीन हज़ार एक यानी आपका एडिशनल लिस्ट लग गई थी। तो इसमें फिर से आपका सीरियल नंबर छत्तीस पर कोर्ट नंबर फोर्टी में ही केस लगा हुआ है। नीचे मैं आपको दिखा भी देता हूँ कोर्ट नंबर फोर्टी आपकी कौन सी बेंच है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे fresh list, honourable justice Mahesh Chandra Tripathi और जस्टिस अनीश कुमार गुप्ता जी वाली ये बेंच है। बीस तारीख को पास ओवर मिला था, तेरह को उससे पहले हमें पास ओवर ही मिला था। तो अब इसमें सत्ताईस तारीख को मुझे लगता है इसकी अंतिम डेट होगी, क्योंकि एक जून से आपके हाई कोर्ट में छुट्टियां हैं तीस जून तक। ठीक है, तो ये इसमें अगर देखते हैं कुछ होता है तो अदरवाइज इसमें अगर पास ओवर मिलता है तो आप मान के चलिए फिर अगली डेट इसकी जुलाई में ही हमें मिलेगी और आठ जुलाई को आपका supreme court में तो केस लगा हुआ है ही। केस इसमें इक्यावन तेरह जो एक तारीख का ऑर्डर आया था, जिसमें पहले ऑर्डर रिजर्व रखा गया था Vindhyachal वाले में, जिसमें आयोग के पक्ष में निर्णय गया था, उसको इन्होंने डबल बेंच में चैलेंज किया है। तो देखते हैं इसमें अब क्या होगा। सत्ताईस तारीख को आपका केस लगा है फिर से, यानी छत्तीस नंबर पर। तो जो भी होगा मैं आपको अपने इसी चैनल के माध्यम से बता दूंगा। बाकी के जो हाई कोर्ट supreme court में केसेस लगे हुए हैं उसकी पूरी लिस्ट मैंने कल डाल दी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर वो वीडियो देख लीजिए। Thank you so much.